Fire of motivation Sandeep Maheshwari. परिचय। sandeep maheshwari एक ऐसा नाम है जो सफलता, खुशी और संतुष्टि की खोज में आगे बढ़े, असफल रहे और लेकिन फिर से आगे बढ़े। किसी भी मध्यम वर्ग के लड़के की तरह उनके पास भी अस्पष्ट सपने थे और जीवन में अपने लक्ष्य को लेकर एक धुंधली दृष्टि थी। जीवन में काफ़ी उतार चढ़ाव के बाद उन्होंने अपने जीवन का सही अर्थ समझा। वे अपने प्रेरणादायक सेमिनार और भाषणों से पूरे विश्व में सबके चहेते हैं। संदीप ने बहुत ही साधारण परिवार में कई मुश्किलों का सामना किया, मगर उन्होंने हार नहीं मानी और आगे बढ़ते हुए आखिर में सफलता प्राप्त की। वे अपने असफलताओं के अनुभव से हजारों लोगों को सफलता प्राप्त करने में एक गाइड की भूमिका निभाते हैं। आज उनके काम के चाहने वाले देश के साथ बाहर के देशों से भी लाखों लोग हैं। उनकी एक कंपनी है जो फोटो का काम करती है। उस वेबसाइट का नाम इमेजेस बाज़ार डॉट कॉम, जिसका टर्नओवर आज करोड़ों में है। इस वेबसाइट के अंदर हज़ारों फोटोज हैं, एक बार खोलकर देखिएगा ज़रूर। बहुत कम लोग होते हैं इस दुनिया में जिनका काम बहुत कुछ बोलता है उनके बारे में। इस किताब में उनके विचार हैं जो उन्होंने अपने जीवन में कहे, अनुभव किए हैं। हर विचार के बाद इंग्लिश के शब्दों का मीनिंग लिखा हुआ है ताकि आप हर विचार का भाव अच्छी तरह से समझ सकें। उम्मीद करते हैं आपको संदीप जी के विचारों से जीवन में बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। जिन शब्दों के पीछे स्टार बना हुआ है उन शब्दों का अर्थ विचार के बाद लिखा हुआ है। विचार। आइए sandeep maheshwari जी के विचारों पर आगे बढ़ते हुए उनके विचारों पर चर्चा करते हैं और उनको अमल करते हैं ताकि हम भी लाइफ में उसकी सफलता को, जिस तरह से sandeep maheshwari जी को सफलता मिली उसी तरह से हम भी अपनी सफलता को पा सकें। तो आइए दोस्तों, नंबर एक विचार पर चलते हैं। यदि कोई भी चीज़ आपके पास ज़रूरत से ज़्यादा है तो आप इसे उन लोगों से साझा करिए जिन्हें इनकी सबसे अधिक आवश्यकता है। नंबर दो, जैसा आप सोचोगे वैसा ही बनोगे, तो इसलिए सोच हमेशा बड़ी रखो। नंबर तीन, कोई भी सफलता अनुभव से आती है और अनुभव अपनी गलतियों यानी बैड एक्सपीरियंस से आता है। नंबर चार, अपने आप को खुद की नज़रों में उठाइए। जो इंसान खुद की नज़रों में उठ गया वो फिर दुनिया की नज़रों में अपने आप उठ जाता है।
नंबर पाँच, जीवन में पैसे का उतना ही महत्व है जितना कि आपकी कार में पेट्रोल, ना इसकी मात्रा कम हो और ना ही ज़्यादा। नंबर छः, एक बात आप हमेशा याद रखना, आप अपनी प्रॉब्लम से कई गुना बड़े हो, अपनी प्रॉब्लम्स का डटकर सामना करना सीखें। नंबर सात, जो भी मन में आए उसे खुलकर पूरे मन से करो, क्योंकि एक बार वक्त गुजर गया तो वो वक्त फिर दोबारा नहीं आने वाला है। नंबर आठ, एक बात हमेशा याद रखना, जो भी होता है वो हमेशा अच्छे के लिए ही होता है। नंबर नौ, जिस व्यक्ति का डिजायर जितना अधिक बड़ा होगा उसकी सक्सेस भी उतनी ही अधिक बड़ी होगी। नंबर दस, कभी खुद को कम मत समझो, आप जितना सोचते हैं उससे कहीं ज़्यादा आप कर सकते हैं। नंबर ग्यारह, यदि आप उस व्यक्ति की खोज कर रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा तो आप आईने में खुद को देख लें। नंबर बारह, जो लोग अपना दिमाग नहीं बदल सकते वे कुछ भी नहीं बदल सकते। नंबर तेरह, जिस व्यक्ति ने अपनी जिस व्यक्ति ने अपनी आदत को बदल दिया है उसका आने वाला कल बदल जाएगा, और वह व्यक्ति जो कल तक भी अपनी आदत नहीं बदलेगा तो उस व्यक्ति के साथ वही होगा जो हमेशा से होता आ रहा है। नंबर चौदह है, अच्छा कहो, अच्छा सुनो, अच्छे बनो और अच्छे दिखो। नंबर पंद्रह, आप जिस काम में अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं तो निश्चित ही आप उस काम में सफल भी होंगे। नंबर सोलह है, ज़िंदगी की दौड़ में हमें न भागना है न रुकना है, बस लगातार चलते रहना है। नंबर सत्रह है, आप जैसा सोचोगे वैसे ही आप बन जाएंगे। नंबर अठारह, चाहे तालियां मिले या गालियां, इससे क्या फ़र्क पड़ता है, फिर चाहे सक्सेस मिले या फेलियर, क्या फ़र्क पड़ता है, बस आप अपना काम करते जाइए, क्योंकि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। नंबर उन्नीस, अरे भाई मिलेगा इतना मिलेगा आप सपने में भी नहीं सोच सकते, पहले खिलाड़ी तो बनो, अपने फील्ड के पक्के खिलाड़ी। नंबर बीस, अगर आपके अंदर की अगर आपके अंदर लड़ने की क्षमता है तो निश्चित ही आप जीत जाओगे। नंबर इक्कीस, पहले आपको खुद से किए कमिटमेंट को पूरा करना है। जब तक आप खुद से किए हुए कमिटमेंट को पूरा नहीं कर पाएंगे तो दूसरों को दिए हुए कमिटमेंट को क्या पूरा करेंगे। नंबर बाईस, गलतियां ही इस बात का सबूत है कि आप प्रयास तो कर रहे हो। नंबर तेईस, आपको पावरफुल बनना है, इसलिए नहीं कि आप किसी को दबा सको, बल्कि इसलिए कि आपको कोई दबा नहीं सके। नंबर चौबीस, आज मैं जो कुछ भी हूँ अपनी असफलताओं की वजह से ही हूँ। नंबर पच्चीस, आपको ऐसी चीज़ की खोज करनी है जो आज तक किसी ने नहीं की है। जब यह डिज़ायर आपके अंदर पनप जाए तो फिर आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, आपका डिज़ायर ही आपको उस काम में लगा देगा। नंबर छब्बीस, डिज़ायर चुनना है तो बड़े से बड़ा चुनो, बड़े से भी बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा। नंबर सत्ताईस, बिना सोचे समझे काम करना और बिना काम किए केवल सोचना हमें हंड्रेड परसेंट असफलता ही देता है। नंबर अट्ठाईस, ज्ञान को बढ़ाते रहें लेकिन कभी भी अहंकार को न आने दें। यदि आप ऐसा करते हैं तो निश्चित ही आपके सीखने की उम्र यहीं ख़त्म हो सकती है और यहीं ख़त्म हो जाती है। नंबर उनतीस, कभी भी आपके पीठ के पीछे हो रही बातों को लेकर घबराएं नहीं, क्योंकि बात सिर्फ उन्हीं की होती है जिनमें कोई बात होती है। नंबर तीस, यदि कोई भी ऐसा काम जो आप अपने पूरे दिल से करना चाहते हैं उसे कर सकते हैं तो वही आपका सक्सेस है, और उसे नहीं कर पाए तो मरते दम तक वह आपका फेलियर है। नंबर इकतीस, जिसमें जीतने की कोई चाह नहीं होती है और न ही हारने का गम, उसे कोई भी नहीं हरा सकता। नंबर बत्तीस, आपकी इच्छा शक्ति के आगे दुनिया की कोई भी शक्ति टिक नहीं सकती है। नंबर तैंतीस, हर इंसान के अंदर कोई ना कोई शक्ति जरूर होती है जो कि पूरी दुनिया में किसी के पास नहीं होती है। हमें बस उस शक्ति को जानना है। नंबर चौंतीस, गिर गए तो क्या हुआ, गिरता भी वही है जो चलता है, बस आपको इतना करना है, उठकर फिर से चलना है। नंबर पैंतीस, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। जो लोग अपनी सोच नहीं बदल सकते हैं वे लोग कुछ भी नहीं बदल सकते हैं। नंबर छत्तीस, जैसी नज़रों से आप इस दुनिया को देखना चाहेंगे ये दुनिया आपको वैसी ही दिखेगी। नंबर सैंतीस, सक्सेस हमेशा अकेले में गले लगाती है, लेकिन आपका फेलियर हमेशा आपको सबके सामने ही तमाचा मारता है। नंबर अड़तीस, हर काम आसान है, बस आपको अपने अंदर की आवाज़ को सुनना है। नंबर उनतालीस, आपकी ज़िंदगी एक के बाद एक बोल के रूप में अवसर देती है। यदि एक बोल यानी अवसर छूट भी जाए तो हमारा ध्यान आने वाली दूसरी बोल यानी अवसर पर होनी चाहिए। नंबर चालीस, जब ये दुनिया के लोग आपको कहने लगे कि आप पागल हो गए हैं तो आप समझ जाइएगा कि आप अपने बनाए हुए सही रास्ते पर चल रहे हैं। नंबर इकतालीस, फेल होने के बाद भी अगर मेरे अंदर इतनी हिम्मत है कि मैं आगे बढ़ता रहूँगा तो निश्चित ही मैं ऊपर उठ सकता हूँ। नंबर बयालीस, हर रोज़ अपने आप से यह सवाल ज़रूर करो कि मैं अभी क्या सीख रहा हूँ, और इस तरह हर वक्त आप कुछ न कुछ सीखने की आदत बना डालो।
नंबर तिरतालीस, जब आप उस चीज़ की तरफ देखते हैं जो आपके पास नहीं है तो उस वक्त आपकी किस्मत आपको बुरी लगती है, और जब उन चीज़ों की तरफ देखते हो जो आपके पास पहले से है तो आपको आपकी किस्मत अच्छी लगती है। नंबर चवालीस, अगर मेरे जैसा न बोलने वाला दब्बू लड़का अगर स्टेज पर आकर बोल सकता है तो दुनिया का कोई भी व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। नंबर पैंतालीस, जब पूरी दुनिया को लग रहा था कि आप हार मान जाओगे और फेल हो जाओगे और पूरी दुनिया को लग रहा था कि आप किसी काम के नहीं हो, तो यही वो मौका है कि आप कुछ ऐसा कर जाओ कि पूरी की पूरी दुनिया दुनिया के लिए एक इंस्पिरेशन बन जाओ, उसी को सक्सेस बोलते हैं। नंबर छियालीस, जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है वही करो। यदि आपको पता है कि आप रेस में हारने वाले हैं तो भला उस रेस में भाग ही क्यों लेते हैं। नंबर सैंतालीस, इस दुनिया में मैजिक नाम की कोई चीज़ नहीं है, तो सिर्फ ये सिर्फ खेल है। नंबर अड़तालीस, अगर आपके अंदर धैर्य है तो निश्चित ही आप ज़िंदगी के कठिन से कठिन हर फैसला का सही निर्णय कर सकते हैं। नंबर उनचास, ये दुनिया भी बदल सकती है क्योंकि यह भी आसान है। नंबर पचास, जितना आप अपनी इस प्रकृति से जुड़ते जाएंगे आपको उतना ही सुखद एहसास होगा। नंबर इक्यावन, आपके ज़िंदगी में दो ही चांस, आपकी ज़िंदगी में दो ही चॉइस हैं, एक मुझे ज़िंदगी को काटना है, दूसरा मुझे इस ज़िंदगी को भरपूर जीना है। फैसला आपके हाथ में है। नंबर बावन, जिसको सवाल करने की आदत है वह चाहे किसी भी फील्ड में चला जाए वह कामयाब जरूर हो जाएगा। नंबर तिरपन, रिस्क नाम की कोई भी चीज़ इस दुनिया में है ही नहीं, फिर क्यों घबराना। नंबर चौवन, अगर आप अपने दिमाग को बोरिंग करने वाली जगहों पर टिका सकते हैं तो आपके इंटरेस्ट वाली जगह पर माइंड टिकाना तो खेल है भाई। नंबर पचपन, अरे सोए हो या डरे हुए हो, उठो और खड़े हो जाओ और जो करना है करो। कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। ऑटो चलाना पड़ रहा है, टैक्सी चलाना पड़ रहा है, तो इसमें बुराई ही क्या है, आखिर खाली क्यों बैठना है। नंबर छप्पन, इस दुनिया की नंबर सत्तावन, हमेशा लर्निंग पर फोकस करो और अर्निंग पर नहीं। अर्निंग तो हमेशा फ्यूचर है और लर्निंग हमेशा प्रेजेंट मोमेंट पर होती है। नंबर अट्ठावन, ज़िंदगी का यही फंडा है, हमेशा सीखते रहना है। जो सीख रहा है वो जिंदा है और जिसने सीखना बंद कर दिया है वो एक जिंदा लाश है। नंबर उनसठ, कोई भी इंसान अपने जीवन में कुछ करना चाहता है या कुछ भी बनना चाहता है तो हमें उसको जाकर ये नहीं बोलना है कि भाई तुम ये नहीं कर सकते हो, क्योंकि किसी की हिम्मत तोड़ना भी गलत है। नंबर साठ, किसी एक इवेंट में फेल होने से लाइफ में फेल नहीं होते हैं और एक इवेंट एक इवेंट का एंड लाइफ का एंड नहीं होता है।
नंबर इकसठ, एक स्टूडेंट के लिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने एक स्टूडेंट के लिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बढ़कर इस पूरी दुनिया में कोई भी इंस्पिरेशन नहीं है। नंबर बासठ, तुम भी यही सोचते होंगे ना कि तुम्हारे घर वाले, दोस्त, रिश्तेदार और बाकी लोग क्या सोचेंगे, तो भाई तुम सोचते ही रहना, इससे कुछ नहीं होने वाला है। नंबर तिरसठ, आपने इस जीवन में सबसे सीखो लेकिन फॉलो खुद को करो। नंबर चौंसठ, जो कुछ भी करना है एक जुनून के साथ करना है, वरना उसे करना ही मत। नंबर पैंसठ, जिसकी अवेयरनेस जितनी अधिक होगी उसकी पॉसिबिलिटीज भी उतनी अधिक होगी। नंबर छियासठ, मेरे जीवन का मिशन क्या है? देश के अंदर और पूरे संसार के अंदर अनगिनत लीडर्स खड़ा करना है। नंबर सड़सठ, जब भी कोई आपसे यह कहे कि आप यह कर नहीं कर सकते तो इसका सीधा सा मतलब है वह खुद नहीं कर सकता है। नंबर अड़सठ, मैं भले ही इस दुनिया से चला जाऊं लेकिन मेरे जाने के बाद मेरे जैसे लाखों लोग भी आ जाएंगे, कोई और पागल होगा जो यह सब कर रहा होगा और निश्चित ही ये दुनिया भी बदलेगी क्योंकि यह भी होना आसान है। उनहत्तर, नंबर उनहत्तर, कभी भी खाली मत बैठो और जिस चीज़ के बारे में सीख लो जो आपके करियर से संबंधित नहीं है तब भी आपके टाइम पास करने से लाख गुना बेहतर ही होगा। नंबर सत्तर, अपने आप को अपनी फील्ड में सबसे महान बनाओ, दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। नंबर इकहत्तर, यदि किसी कार्य को करने में आपको एनर्जी लगानी पड़ रही है और किसी दूसरे कार्य में करने में आपके अंदर से एनर्जी आ रही है, दोनों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क। बहत्तर, नंबर बहत्तर, आप जो कर रहे हो उस काम में इतनी हद तक आगे जाओ जितना आज तक किसी किसी ने भी सोचा नहीं हो, फिर देखना आपकी सफलता आपको कहाँ तक ले जाती है। नंबर तिहत्तर, इस दुनिया में कोई भी किसी से कम नहीं होता और जो जैसा सोचता है वो वैसा ही बन जाता है। नंबर चौहत्तर, ये दुनिया आपको चढ़ाएगी भी और गिराएगी भी, दुनिया का यही काम ही है, बस आपको इन बातों की कोई परवाह नहीं करना है। नंबर पिछहत्तर, सब यही सोचते हैं कि खुश कैसे रहें। जब आप लाइफ को सकारात्मक नज़रिए से देखते हैं तो आप खुश होते हैं और जब आप इस दुनिया को नकारात्मक नज़रिए से देखते हैं तो आप दुखी होते हैं। नंबर छिहत्तर, हमेशा अपने आप से मुकाबला करो क्योंकि वहाँ कोई रिस्क नहीं होता और हारे तब भी आपकी ही जीत होगी और जीते तो भी आपकी ही जीत होगी। नंबर सतहत्तर, बाकी सब कुछ मर सकता है लेकिन वो इंस्पिरेशन कभी नहीं मरती जो आपके अंदर ही अंदर जलती रहती है। नंबर अठहत्तर, इस दुनिया में हमें हर असफल इंसान से सीखने को मिलता है कि आखिर वह क्यों असफल है। नंबर उनासी, आपने जीने की वजह होनी चाहिए, आपकी जीने की वजह होनी चाहिए। अगर आपकी जीने की वजह बहुत बड़ी है तो निश्चित ही आपसे बड़े से बड़ा काम करवाते चली जाएगी।
नंबर अस्सी, अगर आपको यह क्लियर हो जाए कि मुझे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालना है तो निश्चित ही सॉल्यूशन आपके पास चलकर खुद आ जाएगा। नंबर इक्यासी, आपकी ज़िंदगी के बारे में आपके माता-पिता से अच्छा कोई भी नहीं सोच सकता है। नंबर बयासी, हमें अपनी सोच बदलनी है कि यदि हमारा बच्चा टॉप कॉलेज में एडमिशन पा लिया तो उसकी ज़िंदगी बन गई, और यदि वहाँ एडमिशन नहीं मिला तो उसकी लाइफ बिगड़ गई। नंबर तिरासी, आप इंटरनेट पर ऐसे लोगों के बारे में सर्च करो और पढ़ो जिनको स्कूल में घुसने तक मना कर दिया गया, पर वही लोग आज हमारा इतिहास बदल कर चले गए और आज के स्टूडेंट अच्छे कॉलेज में एडमिशन न मिलने के कारण बस दुखी होते हैं। नंबर चौरासी, आज के समय में हमारे देश में इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ है जिसकी कोई हद नहीं है। बस हमें ऐसी जगह के बारे में सोचना है जिस पर किसी का भी ध्यान नहीं गया है। नंबर पिचासी, ये दुनिया भी बदलेगी क्योंकि यह भी आसान है। नंबर छियासी, यदि आप जीतते हैं तो आप लोगों का नेतृत्व करते हैं और यदि हारते हैं तो भी आप लोगों का मार्गदर्शन कर सकते हैं। नंबर सतासी, अपने दिमाग को ऐसा बनाओ कि वो हर समय अच्छा ही सोचे। नंबर अट्ठासी, आपके बारे में दूसरा क्या सोच रहा है ये कभी भी मत सोचना क्योंकि वे भी वही सोच रहा होगा। नंबर नवासी, खुद पर हंसो फिर देखो कैसे आपका तनाव कम होता है। नंबर नंबर नब्बे, जब आप असफल होते हैं तो लोग आप पर हंसेंगे, लेकिन जब आप सफल होंगे तो वही लोग आपकी नकल भी करेंगे। नंबर इक्यानवे, सबसे पहले कठिन काम ही करिए फिर आसान काम तो अपने आप ही हो जाएंगे। नंबर बानवे, हमेशा अच्छे के लिए ट्राई करो और ख़राब के लिए खुद को तैयार रखो। नंबर तिरानवे, अपनी ज़िंदगी में कभी भी ऐसा पल मत लाओ कि लगे कि आप बिना किसी मकसद के ये ज़िंदगी जी रहे हो। नंबर चौरानवे, जो लोग सक्सेस होते हैं उनका ध्यान सिर्फ अपने काम पर होता है और जो लोग फेलियर होते हैं उनका ध्यान काम के अलावा और भी कई चीज़ों पर होता है। नंबर पचानवे, जिस दिन आपने खुल के अपनी ज़िंदगी को जी लिया बस वही त्यौहार है, बाकी सब सिर्फ कैलेंडर की तारीख है। नंबर छियानवे, आपकी इच्छा से कुछ भी नहीं बदलता है, निर्णय से थोड़ा कुछ बदलता है और डिटर्मिनेशन से सब कुछ बदल सकता है। नंबर सतानवे, अगर आप महानता हासिल करना चाहते हैं तो अनुमति मांगना बंद कर दें। नंबर अट्ठानवे, न भागना है न रुकना है, बस चलते रहना है। नंबर निन्यानवे, अगर आपके अंदर लड़ने की स्पिरिट है तो आप जीत लेंगे। नंबर हंड्रेड, आप इसे पसंद करें या नहीं, आप इसे स्वीकार करें या नहीं, चाहे आप इसमें विश्वास करें या नहीं, आपकी ज़िंदगी वही है जिसका आपने चयन किया है।
नंबर 101, दर्द को सहना पड़ता है, दुखों को सहना नहीं पड़ता, दुख को सिर्फ समझना पड़ता है। नंबर 102, जिसको यह पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, जिसको यह पता है कि ये काम कैसे करना है, तो उसको कोई क्या हिलाएगा। नंबर 103, कामयाब होना कोई बड़ों का खेल नहीं, ये बच्चों का खेल है। और अगर तुम मान लो कि सफल होना बच्चों का खेल है तो क्या होगा, आप सफल हो जाओगे। नंबर 104, जो आज अपने आप को सक्सेसफुल मानते हैं वे आज नहीं तो कल सक्सेसफुल बन जाते हैं। नंबर 105, समय के साथ हमारी सक्सेस की डेफिनेशन भी चेंज होती है। नंबर 106, जो कुछ भी आप चाहते हैं वह तुम्हारे भीतर है, भीतर देखो आपको सब कुछ मिल जाएगा। नंबर 107, आप लोगों की सक्सेस की लिस्ट बनाने लग जाओ तो शाम हो जाएगी। प्रॉब्लम ये है कि आप मानते ही नहीं हो। नंबर 108, केवल एक ही इंसान है जो आपकी मदद कर सकता है, आपको सफल बना सकता है, वो है आप खुद। नंबर 109, जिस नज़र से आप इस दुनिया को देखेंगे ये दुनिया आपको वैसे ही दिखेगी। नंबर 110, हमेशा याद रखो जो होता है अच्छे के लिए होता है। नंबर 111, हमें जो भी करना है अपने लिए करना है, मेरे लिए नहीं, अपने साथ वाले के लिए नहीं। नंबर 112, आज हमें जो कुछ भी बुरा लग रहा है वो बुरा है, बुरा है नहीं, सिर्फ ऐसा लग रहा है, आगे जाकर पता चलेगा कि वो भी अच्छे के लिए ही था। नंबर 113, इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप क्या बोलते हैं, फ़र्क सिर्फ इससे पड़ता है कि आप क्या मानते हो, क्योंकि जो आप मानते हो वो आज नहीं तो कल बन जाओगे। नंबर 114, आपकी will power के आगे दुनिया की कोई भी ताकत टिक नहीं सकती। नंबर 115, कोई पहाड़ चढ़ना मुश्किल नहीं है, शिखर पर मिलते हैं। नंबर 116, जब हम बोलते हैं आसान है और जवाब मांगते हैं तो जवाब मिल जाता है। नंबर 117, अपनी लाइफ की छोटी से छोटी प्रॉब्लम्स, बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम्स, उसमें जाकर के इन दो शब्दों को चिपका दो अंदर से। जिस दिन आवाज़ आने लग गई ना आसान है, उस दिन सब कुछ सब कुछ सच में आसान हो जाएगा। और यही मेरी लाइफ का सबसे बड़ा सीक्रेट है, आसान है। इसकी ताकत को अंडर एस्टिमेट मत करो, इसने मेरी ज़िंदगी बदली है। नंबर 118, सक्सेस की सिर्फ एक डेफिनेशन है मेरे लिए, शेयर करो, दिल से शेयर करो, सबके साथ शेयर करो। नंबर 119, जितने भी बिलीव जितने भी बिलीव्स जो झूठ पर बेस्ड हैं उनको बनने में सदियां लगती हैं, पर टूटने में एक सेकंड लगता है। नंबर 120, बुरा मत देखो, बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो, ये नहीं बोलना है, इसकी जगह बोलो अच्छा देखो, अच्छा बोलो और अच्छा सुनो।
नंबर 121, मैं इस वजह से सक्सेसफुल नहीं हूँ कि कुछ लोगों को लगता है कि मैं सक्सेसफुल हूँ। मैं इस वजह से सक्सेसफुल हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि मैं सक्सेसफुल हूँ। नंबर 122, अगर दुनिया का कोई एक इंसान भी कोई काम कर सकता है तो आप भी उस काम को खेल-खेल में कर सकते हैं। नंबर 123, जब दिमाग कमज़ोर होता है परिस्थितियाँ समस्या बन जाती हैं। जब दिमाग स्थिर होता है तब परिस्थितियाँ चुनौती बन जाती है, लेकिन जब दिमाग मजबूत होता है तब परिस्थितियाँ अवसर बन जाती हैं। नंबर 124, मैं अपने सेमिनार्स फ्री में करता हूँ। ज़िंदगी में कभी कोई भूखा मिले तो उसे खाना खिला देना, मुझे मेरे पैसे मिल जाएंगे। नंबर 125, जो कर्म आपको अंदर से मजबूत करता है वो अच्छा कर्म है, जो आपको अंदर से कमज़ोर करता है वो बुरा कर्म है। नंबर 126, जब भी आप खुश होते हो तो समझो कब होते हो और क्यों होते हो, और जब भी आप दुखी होते हो समझो कब होते हो और क्यों होते हो। अगर हमें इतना सा समझ आ जाए तो हम उस अंडर अंडरस्टैंडिंग को 24 घंटे में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन समझ आए तो सही। नंबर 127, किसी काम में बार-बार डीमोटिवेट हो रहे हो तो मोटिवेटेड कैसे रहोगे तुम? जितना उस काम के बारे में जानते चले जाओगे उतना ही तुम मोटिवेट होते चले जाओगे। जितना उस काम के पॉजिटिव साइड को जानते चले जाओगे उतना ही और ज़्यादा मोटिवेट होते चले जाओगे। नंबर 128, लोग कहते हैं कि इस बिजनेस में क्या पड़ा है, इस नौकरी में क्या पड़ा है, तो मैं बता दूं कि किसी भी बिजनेस में, किसी भी करियर में कुछ पड़ा नहीं होता है। आपको कोई सोने की खान मिलने वाली नहीं है, कहीं से भी खोदनी पड़ती है। नंबर 129, याद रखिए हर बड़े काम की शुरुआत छोटे से ही होती है। नंबर 130, मीडियोक्रिटी बड़ी खतरनाक जगह है, हम यहीं पर अटके रह जाते हैं। हम ऊपर वालों को देखकर जलते रहते हैं और नीचे वालों को देखकर खुश होते रहते हैं। नंबर 131, हर करियर में ऊपर कहाँ तक जाया जा सकता है इसकी कोई लिमिट नहीं है। नंबर 132, जैसे ही आप किसी चीज़ की बुराई कर रहे हो या किसी से जल रहे हो या किसी को नीचे गिरा रहे हो अपने आप को बेटर फील कराने के लिए, तो आप और नीचे गिर जाते हो। नंबर 133, जहाँ पर आपकी थिंकिंग जाती है, जहाँ पर आपकी नज़र जाती है, वैसे ही आप बनने लग जाते हो। नंबर 134, आप मेरे वर्ड्स को तो पकड़ रहे हो लेकिन मैं जिस तरफ इशारा कर रहा हूँ वो नहीं देख रहे हो, यही ट्रैप है। मतलब अगर मैं उंगली से चांद दिखा रहा हूँ तो आप उस उंगली देखे जा रहे हो, चांद को नहीं देख रहे हो। नंबर 135, हर सिचुएशन में अच्छाई भी है बुराई भी है, हर इंसान में अच्छाई भी है और बुराई भी है। चॉइस हमारे हाथ में है कि हम क्या देखते हैं। नंबर 136, अगर हमें अपने डिजायर्स को बदलना आ जाए तो हमारी किस्मत बदल जाएगी। नंबर 137, पहली बार अगर आपने अपनी लाइफ में कोई भी गलती की है तो वो गलती नहीं है, लेकिन अगर उसी को आप बार बार कर रहे हो तो ये गलती है। नंबर 138, जब हम किसी को सलाह दे, दे रहे होते हैं तो बड़ी सलाह देते हैं, लेकिन जब हम खुद की उस सिचुएशन में होते हैं तो बेवकूफ़ों की तरह एक्ट करते हैं। नंबर 139, जैसे आज से 10 साल पहले ज़िंदगी जी रहे थे वैसे ही जी रहे हो। Eat sleep repeat, eat sleep repeat, क्या मज़ा है, नेक्स्ट लेवल पे जाओ। नंबर 140, आप चाहो तो भी ज़िंदगी के खेल में आउट नहीं हो सकते तब तक जब तक कि आप खुद मैदान को छोड़कर भाग नहीं जाते। दुनिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती अगर आप पिच पर डटे रहो। नंबर 141, या तो अपने दिमाग को कंट्रोल करो, नहीं तो यह तुम्हें कंट्रोल करेगा। नंबर 142, बिजनेस में दो तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जब हज़ार प्रोडक्ट बिक जाएंगे तब ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लाखों रुपए कमाऊंगा, इतने प्रोडक्ट बेच दूंगा। मुझे जब कोई ऐसा मिलता है तो मैं उससे बोलता हूँ, भाई तेरा पहला प्रोडक्ट कैसे बिकेगा, और उसके पास कोई जवाब नहीं होता। जबकि जवाब यह होना चाहिए कि ऐसे एक कैसे बिकेगा, अगर एक बिकेगा तो 100 भी बिकेगा और 1000 भी बिकेगा। नंबर 143, कर्म क्या है कि मन में जो गलत चीज़ें आ रही हैं वहाँ जाने से अपने आप को रोकना, यही सही कर्म है। अगर मन में कुछ सही आ रहा है उस पर टिके रहना, हर हालत में टिके रहना, यह कर्म है। नंबर 144, एक तरफ है जो आप करना चाहते हो, जो आप बनना चाहते हो, जो आप पाना चाहते हो, और दूसरी तरफ, दूसरी तरफ वो है जो दुनिया आपसे करवाना चाहती है। नंबर 145, अपने हर सेशन से पहले 15 से 20 मिनट के लिए मैं अपनी आंखें बंद कर लेता हूँ। जब दिमाग पूरे तरीके से ब्लैक हो जाता है, दिमाग में कोई विचार नहीं होते, तो अपने आप से एक सवाल करता हूँ कि अगर यह दिन मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन हो और कैसे भी मुझे यह पता लग जाए कि कल सुबह मैं नहीं उठने वाला, तो मैं आज क्या करूँगा, तो मैं यह ऑप्शन चुनता कि उसी, उस दिन आखिरी दिन में कुछ ऐसा कर जाऊं जिससे कि आज चैन की नींद सो सकूं। 146, नंबर 146, आपके will power के आगे दुनिया की कोई भी ताकत टिक नहीं सकती। नंबर 147, एक बात हमेशा अपने आप से कहनी है कि I am the greatest person ever born on this planet, I am the greatest person ever born on this planet. जितने लोग पैदा हुए हैं आज तक मैं उनमें से इस दुनिया का सबसे महान इंसान हूँ। नंबर 148, अगर खुद आप अपनी नज़र में ग्रेटेस्ट बन गए तो आपके जो काम होंगे, आप जिस तरह से बोल रहे होंगे, आपके साथ में जो लोग होंगे उनको कुछ अलग ही नज़र आएगा, वो आपके साथ में मैग्नेट की तरह चिपक जाएंगे।
नंबर एक सौ उनचास, आप बिजनेस कर रहे हो, आप खुद ही एक्सरसाइज आप खुद ही एक्साइटेड नहीं हो अंदर से, तो दूसरे आपके साथ में जुड़े हैं आपकी टीम मेंबर्स कैसे एक्साइटेड हो सकती हैं। नंबर 150, या तो किसी बड़े छाते के नीचे खड़े हो जाओ या खुद ही वो छाता बन जाओ, यानी खुद पावरफुल बन जाओ। नंबर एक सौ इक्यावन, आप कोई पैसा बनाने वाली मशीन नहीं हो जो पूरे दिन छः से सात घंटे काम करके महीने के कुछ पैसे बनाते हो। आप एक इंसान हो और इंसान सोचकर कुछ नया करने की काबिलियत रखता है। नंबर एक सौ बावन, जब आप किसी इंसान के साथ में कोई भी कोर्स शुरू करते हो और देखते हैं कि कुछ सालों बाद आपका दोस्त कहाँ का कहाँ कहाँ का कहाँ पहुँच गया और आप वहीं के वहीं रह गए, तो ऐसी स्थिति में बजाय जलने के उस दोस्त से जानने की कोशिश करें कि वो ऐसा क्या जानता है जो आप सीखने से रह गए। नंबर एक सौ इक्यावन, सही ट्रैक क्या है? हर सिचुएशन की पॉजिटिव साइड को देखना ही सही ट्रैक है। नंबर एक सौ चौवन, इस दुनिया में असफल इंसान से भी सीखें और सफल इंसान से भी। असफल व्यक्ति से उसके असफल होने का और सफल व्यक्ति से उसके सफल होने का कारण। नंबर एक सौ पचपन, अपनी सोच का जो सेंटर पॉइंट यह रखो कि क्या कुछ ऐसा हो सकता है कि मेरी लाइफ में चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन दुख न दुख न हो, सिर्फ खुशियाँ हो। मैं कहता हूँ हाँ, ऐसा हो सकता है। उसके लिए आपको हाइपर एक्टिव बनना होगा, यानी हर वक्त प्रेजेंट मोमेंट में जीकर कुछ ना कुछ सीखना होगा, बजाय हर वक्त दिमाग में कुछ ना कुछ सोचने के। नंबर एक सौ छप्पन, अपने अंदर यूनिकनेस को डेवलप करो। इसको क्या होगा कि धीरे धीरे आपकी यह आदत बन जाएगी, जो फॉलो करने की आदत है वो बदल कर अपने अंदर की आवाज़ को सुन करके कुछ नया करने की आदत बन जाएगी। नंबर एक सौ सत्तावन, जब लोग आपसे कहे कि आप यह नहीं कर सकते हो तो ना हमें चुप रहना और ना हमें लड़ना है, बस सवाल करना है कि मैं यह क्यों नहीं कर सकता, फिर देखो उसके कैसे पत्ते खुलते हैं। नंबर एक सौ अट्ठावन, हिस्ट्री को उठा कर के देख लो, आप पाओगे कि जितने भी कामयाब लोग हुए हैं उनके पास में दूसरों से ज़्यादा जवाब नहीं बल्कि दूसरों से दूसरों से ज़्यादा अच्छे सवाल हैं। नंबर एक सौ उनसठ, दो इंजीनियर हैं, एक है जो सिर्फ रट्टा मार रहा है, दूसरा है जो इस फंडे को समझ रहा है। जिसको फंडा समझ आ गया वो किसी भी प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है, लेकिन जिसने रट्टा मारा वो केवल एक ही प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है। नंबर एक सौ साठ, मेरी इंस्पिरेशन क्या है? वही जो मुझे बारहवीं स्टैंडर्ड में आई थी कि मुझे कुछ करना है। आज उस दिन को कई साल हो गए लेकिन ये अब तक नहीं आई। नंबर एक सौ इकसठ, टैलेंट की अपनी एक लिमिट है, गोल सेटिंग की अपनी एक लिमिट है, मोटिवेशन जो कि बाहर से अंदर की तरफ जाता है आता है उसकी एक लिमिट है, लेकिन इंस्पिरेशन जो अंदर से बाहर की तरफ जा रही है ना, उसकी कोई लिमिट नहीं है। नंबर एक सौ बासठ, खाना जब तक आप पेट की भूख को मिटाने के लिए खा रहे हो तब तक वो अमृत है, और अगर खाना आप मन की भूख को मिटाने के लिए खा रहे हो तो वो जहर है।
नंबर एक सौ तिरसठ, एक तरफ है मज़ा और दूसरी तरफ है दर्द, इन दोनों के बीच में बैलेंस बनाना है। नंबर एक सौ चौंसठ, सब कुछ बदला जा सकता है, अपनी ज़िंदगी में भी और पूरी दुनिया में भी। इस पूरी की पूरी दुनिया को नई डायरेक्शन दी जा सकती है उस डिज़ायर की मदद से, अगर यह डिज़ायर सही डायरेक्शन में है तो। यही डिज़ायर अगर गलत डायरेक्शन में चला जाए तो इससे बड़ी विनाशकारी पावर भी इस पूरी दुनिया में कहीं नहीं। नंबर एक सौ पैंसठ, आप चाहे जॉब करो चाहे बिजनेस करो, एक स्किल ऐसी जो अपने अंदर होनी ही चाहिए, उसके बिना आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते, वो है कम्युनिकेशन स्किल। एक सौ छियासठ, नंबर एक सौ छियासठ, जितना आप बुराई को देखेंगे उतना ही दुखी होंगे और जितना आप दुखी को दुखी होंगे उतना ही दूसरों को दुखी करेंगे। नंबर एक सौ सड़सठ, आप किसी भी लूजर के पास चले जाओ, उसके पास लिस्ट होगी बहाने की कि मैं इस वजह से फेल हुआ अपनी लाइफ में, इस वजह से मैं कुछ नहीं कर पाया, बहुत लंबी लिस्ट होगी। और दूसरी तरफ विनर के पास चले जाओ, उसके पास हज़ार वजह होंगी ना करने की जो वो करना चाहता है, सिर्फ एक वजह होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर भी जाएगा। नंबर एक सौ अड़सठ, अगर इस दुनिया में लोगों के दिलों से आप डिजायर निकाल दो तो क्या होगा? सब कुछ रुक जाएगा एक दिन के अंदर अंदर। नंबर एक सौ उनहत्तर, जिस तरह के डिजायर आपके अंदर दबे हुए हैं उसी तरह की आपकी सोच है। नंबर एक सौ सत्तर, एक इंसान है जिसका डिजायर ही इतना सा है कि किसी भी तरह से दस हज़ार रुपये की नौकरी मिल जाए बस, किस तरह के विचार होंगे उसके, किस लेवल का एक्शन होगा उसका, क्या वो ऊपर बहुत ऊपर के लेवल पर एक्ट करेगा? उसकी सोच उस दस हज़ार रुपये से आगे बढ़ ही नहीं सकती और दस हज़ार की जगह ग्यारह हज़ार रुपये मिल तो मिल गए तो बल्ले बल्ले करेगा वो बैठ करके। नंबर एक सौ इकहत्तर, आपके जीने की वजह बहुत बड़ी होनी चाहिए, अगर वो बड़ी है तो वो अपने आप ही आपसे बड़े बड़े काम करवाते चली जाएगी। नंबर एक सौ बहत्तर, जैसे जैसे आपने जैसे जैसे आपके अंदर यह डिजायर पनपेगा कि कुछ अच्छा करना है इस दुनिया के लिए, तो वो कब कर पाओगे? जब आप अंदर से स्ट्रोंग हो। वो सिर्फ तब कर सकते हो जब पूरी तरह से डिजायर आपके ऊपर हावी हो जाए कि मर जाऊंगा, कट जाऊंगा, इस दुनिया के अंदर अंधेरा है ना, खुद को जला दूंगा, तपा दूंगा, लेकिन रोशनी कर जाऊंगा। नंबर एक सौ तिहत्तर, तब क्या है? ऐसा काम करना जो इस समय इस दुनिया में मानवता के लिए, इस पूरी दुनिया के लिए करना जरूरी है, उसमें आपको चाहे कितना भी दर्द हो रहा है, अगर आप वो कर रहे हो तो तप है, और अगर आप अपने सेल्फिश इंटरेस्ट के लिए कर रहे हो तो वो तप नहीं ढोंग है। नंबर एक सौ चौहत्तर, आप चाहे डॉक्टर बनने वाले हों, इंजीनियर बनने वाले हों, उस हद तक अपने काम में एफर्ट डाल दो जितना आज तक पूरी दुनिया में किसी ने नहीं लगाया हो। नंबर एक सौ पिचहत्तर, मैं आप सब लोगों को स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करता हूं कि इतना स्ट्रॉन्गली रिकमेंड मैंने आज तक कभी नहीं किया कि पूरी दुनिया में एक स्टूडेंट के लिए डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम से बड़ी इंस्पिरेशन कोई नहीं हो सकती।
नंबर एक सौ छिहत्तर, एक बार अंदर यह पनप गया ना कि मुझे कुछ ऐसा करना है यार, कुछ तो करना है, हौसला बनना है दुनिया के लिए, चाहे कुछ लोग ही मुझे देख करके इंस्पायर हों, कुछ तो करना है, ऐसे ही थोड़ी आया हो और चला गया, क्या है, कुछ करना है। नंबर एक सौ सतहत्तर, सक्सेस मिलती है, फेलियर मिलता है, क्या फ़र्क पड़ता है, पैसा आता है जाता है, क्या फ़र्क पड़ता है। पिछले हज़ारों लाखों करोड़ों सालों में देख लो, मुझे एक भी ऐसा इंसान दिखा दो जिसने कुछ पैसा कमाया हो या कोई चीज़ बनाई हो और अभी भी वो जिंदा हो, चाहे वो चीज़ या इंसान हो। न चीज़ रहती है न इंसान रहता है, न ही यह बॉडी रहती है। नंबर एक सौ अठहत्तर, मेरे सारे सेशन का सार ये है कि बाहर की दुनिया से नहीं, अंदर की दुनिया से कैसे लड़ना है। नंबर एक सौ उनासी, अगर आपके अंदर धैर्य है तो आप ज़िंदगी का हर फैसला सही तरीके से ले सकते हो। नंबर एक सौ अस्सी, वीडियो गेम खेलते हैं हम, उसमें क्या पहले ही दिन में जब आप खेल रहे होते हो तो आप एक्सपर्ट हो जाते हो, पहले ही केवल या पहले ही लेवल से दसवें लेवल पर पहुंच जाते हो? नहीं पहुंचते। आप गेम में बार बार गिरते हो, फिर पहले लेवल से शुरू करते हो, ऐसे करके बेटर होते जाते हो और आखिर में दसवें लेवल पर पहुंच जाते हो। उसी तरह गेम और ज़िंदगी में केवल एक ही फ़र्क है कि गेम में एक एंड आ जाता है, लेकिन ज़िंदगी में कोई एंड नहीं, आगे बढ़ते रहो, यही होता है। नंबर एक सौ इक्यासी, मैं यही नहीं मैं यह नहीं कहता कि एजुकेशन इम्पोर्टेंट नहीं है, एजुकेशन बहुत इम्पोर्टेंट है, उसके बिना आप सर्वाइव ही नहीं कर सकते दुनिया के अंदर। मतलब कि ज़िंदगी को काटने के लिए एजुकेशन इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, लेकिन ज़िंदगी जीने से इसका दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है। नंबर एक सौ बयासी, एक बार आपका लर्निंग एटीट्यूड बन गया फिर पैसा तो क्या कितना भी कमा लो, आपको कोई नहीं रोक सकता। नंबर एक सौ तिरासी, हमेशा कुछ ना कुछ सीखने के रास्ते पर अगर आप चलोगे तो चलते चलते आपको पता भी नहीं लगेगा, और सच बता रहा हूँ, पता भी नहीं लगेगा कि कब आप नॉर्मल इंसान से सुपर इंसान बन जाओगे। नंबर एक सौ चौरासी, अगर मैं आपका सर किसी पानी से भरे ड्रम में मुंह पकड़कर उसके अंदर डाल दूं तो आप अपने आप को बचाने के लिए पूरी एनर्जी लगा दोगे, क्योंकि प्रॉब्लम बड़ी है तो जितनी बड़ी प्रॉब्लम उतनी ही बड़ी एनर्जी। नंबर एक सौ पचासी, स्टूडेंट के सुसाइड का कारण है कि उन्हें यह समझा दिया गया है कि अगर टॉप कॉलेज नहीं मिली तो इसके अलावा सक्सेस होने का कोई और रास्ता ही नहीं है। नंबर एक सौ छियासी, कई लोग यह सोच करके सुसाइड कर लेते हैं कि इस दुनिया में अच्छी कॉलेज में एडमिशन वाला स्टूडेंट ही सक्सेस हो सकता है। यह बकवास सोच है, क्योंकि मैं आपको इंडिया में ऐसे कई उदाहरण दिखा सकता हूँ जो बड़ी कॉलेज से नहीं पढ़े और आज बहुत सक्सेसफुल हैं। यहाँ तक कि इन बड़ी कॉलेज से जो निकले हैं वो इनके लिए काम करते हैं। नंबर एक सौ सतासी, अगर आपको लगता है कि आपका दिमाग पढ़ाई में सही से नहीं लगता, आपकी रुचि नहीं है, आपकी रुचि बिजनेस में है, तो बिजनेस ही करें। और अगर आपको लगता है कि पढ़ने में आपको मज़ा आता है, केवल दिखाने के लिए नहीं, सच में आपकी रुचि है, तो आपके लिए पढ़ाई करने के अलावा कोई और बेटर ऑप्शन हो ही नहीं सकता।
नंबर एक सौ अट्ठासी, आप वो काम कर रहे हो जिसमें आपकी वीकनेस है और आपके कॉम्पिटिटर्स की स्ट्रेंथ, तो आप हारेंगे ही हारेंगे। इसमें अच्छा होगा अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग ही काम करो। नंबर एक सौ नवासी, जरा इंटरनेट पर लोगों के बारे में पढ़ो, ऐसे ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनको स्कूल में घूम घुसने तक का घुसने तक को मना कर दिया था, वही लोग आज हिस्ट्री बदल के चले गए। और ऐसे स्टूडेंट हो कि केवल अच्छी कॉलेज न मिलने से दुखी हो जाते हैं और फांसी पर चढ़ जाते हैं। नंबर एक सौ नब्बे, शिक्षा का मतलब सिर्फ ज्ञान एकत्रित करना नहीं है, बल्कि यह सीखना है कि किस प्रकार से सोचा जाए। नंबर एक सौ इक्यानवे, कोई काम करने के लिए हजार कारण होने से अच्छा है एक ठोस कारण का होना। नंबर एक सौ बानवे, जब भी आप अपने आप को अकेला महसूस करें तो उस इंसान की कंपनी को खूब एंजॉय करें जो इस पृथ्वी पे अनोखा है और वो है आप खुद। नंबर एक सौ तिरानवे, अपने आप पर हंसने से कभी डरे नहीं। नंबर एक सौ चौरानवे, ज़िंदगी में कभी किसी बुरे दिन से सामना हो जाए तो इतना हौसला ज़रूर रखना कि दिन बुरा था, ज़िंदगी नहीं। नंबर एक सौ पचानवे, शरीर की भाषा, बॉडी लैंग्वेज सबसे ज़्यादा बोलती है। नंबर एक सौ छियानवे, जो सरफिरे होते हैं वही इतिहास लिखते हैं, समझदार लोग तो सिर्फ उनके बारे में पढ़ते हैं। नंबर एक सौ सत्तानवे, चाहत और ज़रूरत के बीच स्वयं नियंत्रण हमेशा रहता है। नंबर एक सौ अठानवे, कभी कभी पत्थर की ठोकर से भी कोई खरोंच नहीं आती और कभी जरा सी बात से इंसान बिखर जाता है। नंबर एक सौ निन्यानवे, सफलता सिर्फ यही है कि सही दिशा में आगे बढ़ कैसे बढ़ना है। नंबर दो सौ, जो विनर है, जो जीतेगा वो एक बार नहीं हजार बार गिरेगा और खड़े होकर कहेगा मैं खेलूंगा। नंबर दो सौ एक, जीवन कोई समस्या नहीं जिसे सुलझाया जाए, बल्कि एक खेल है खेलने के लिए। नंबर दो सौ दो, जिंदगी में कुछ करना है तो सच बोल दो, घुमा फिरा के बात मत करो। नंबर दो सौ तीन, आप जिस भी काम से प्यार करते हैं उससे करने से कभी न डरें। नंबर दो सौ चार, बिना किसी उद्देश्य के ज़िंदगी एकदम अर्थहीन है। नंबर दो सौ पाँच, सिर्फ तब बोलें जब ज़रूरी हो, सिर्फ बाहर से नहीं अंदर से। नंबर दो सौ छः, बिजनेस और चेस में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, चेस एक खेल है। इस उम्मीद के साथ कि इन विचारों से आपके जीवन में कुछ बदलाव आएगा। दोस्तों, अगर ये बुक आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई है तो लाइक।